हम यहाँ पर टॉपिक स्टार्ट करने जाने वाले हैं कक्षा बार्वी का त्रिवीमी जामिती इंग्लिश में इसे थ्री डामेंशनल जोमेट्री बोलते हैं और यह इस क्लास का लेक्षा नमबर वन है तो आईए शुरुवात करते हैं आज के टॉपिक की त्रिवीमी जामिती में सबसे पहले हमें देखिए क्या पढ़ना है वैसे तो यह टॉपिक वेक्टर से काफी कुछ रिलेटेड है और मैंने वेक्टर यानिकी सदिस आपको बहुत कुछ पढ़ा रखा है अब सदिस में आपने जो चीजे जानी है उनका अनुप्रयोग इस च कारती रूप और सदिस रूप में क्या होता है तो आज तक आप mathematics जिस तरीके की पढ़ते आ रहे थे वो कारती रूप है मतलब कौन सा रूप x और y वाला रूप है ना जिसमें आपने x, y इत्यादी पढ़ा है वो कौन सा रूप था कारती रूप परन्तु अब आपको सभी चीजें समी सदिस में पढ़ेंगी जैसे आप क्या पढ़ते थे सरल रेखा तो सरल रेखा का equation आपने पहले कारती रूप में देखा था class 11th में y minus y1 equal to m into x minus x1 यह आपने सरल रेखा का समीकर्ण जो था आपने किस में देखा था कारती रूप में परन्तु अब यह समीकर्ण आपको किस रूप में दिखाई देगा आपको यह समीकर्ण सदिस रूप में दिखाई देगा ठीक है तो हमारे सिलेखा में हलाकी पहले क्या होता था सरल रेखा के साथ सा समतल भी हुआ करता था परन्तु समतल को डिलीट कर दिया गया है रणिंग सिलेखा से ओके मध्धप यह निर्देशांक आपके सामने निर्देशाक्ष दिये गए हैं और आपको पता है कि यह निर्देशाक्ष जिस बिंदू पर आपस में एक दूसरे को कट करते हैं वो होता है मूल बिंदू जीरो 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 मूल बिंदू का जो सदिस होता है इसे आप O वेक्टर कह सकते हैं O वेक्टर इक्टर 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 केप कहते हैं और यह जड़क्ष है जो आपके स्क्रीन से बाहर की और निकल रहा है जड़क्ष की दिस्टा का काई सदिस क्या कहते हैं के कैप कहते हैं ओके जड़क्च की दिस्सा का इकाई सदिस जो हुआ करता है उसे के कैप कहते हैं आप मान लीजिए इस चीज को पढ़ते समय आप मान लीजिए कि जहां बैठे हैं मोबाइल के सामने आपके बाएं तरफ की दीवार का निचला कोना आ किसे मान लिए आपका एक कमरा है तो आपके बाएं तरफ जो आपकी बाएं आख है उसके तरफ जो नीचे वाला कोना जो आपको मिलेगा वो आपका ओर्जिन है अब आपकी दीवार की कोने से तीन अक्ष जा रही है एक अक्ष एक्स मान लिजे एक वाई मान लिजे और एक ज और जहां तीनों कोने मिल रहे हैं उसको क्या मान लीजे उसको मूल बिंदू मान लीजे अब मान लीजे कि हवा में कोई रेखा आ रही है कोई सरल रेखा हवा में जो है इस तरीके से बाहर की और निकल रही है ठीक ना अब मैं तो प्लेन में बना पाऊंगा बटो सरल रेखा ह हवा में है यहाँ पे मैं तो बना रहा हूँ प्लेन में आपको देख रहा है कि यह रेखा तो इस तरीके से प्लेन में है परंतु इसको प्लेन में सुईकार मत कीजिए यह मान लीजिए कि यह सरल लेखा जो है यह कहां पे है यह हवा में है बाहर की ओर ओके एग्जैक्ली प् सब्सक्राइब A, B, C हो, क्या होंगे A, B, C तो क्या बनेगा सदिस? सदिस आपका बनेगा P का स्थिति सदिस बनेगा O, P सदिस और P का स्थिति सदिस कहलाएगा सब लोगोंने पढ़ राखा है A, I, C, P, J, C, P, P, C, C यह जो A, B, C है यह क्या कहलाते हैं? दिक अनुपात यहाँ पर A, B, C बचो इनको बोलते हैं हम दिक अनुपात ओके? यह पूरे सदिस के लंबाई घटक है ओके? क्योंकि देखो ध्यान से X अक्ष के अनुदिस कित्ती लंबाई कटेगी यहाँ पर? A कटेगी अगर आप यहाँ पर लंब डाल दें तो Y अक्ष के अनुदिस कित्ती लंबाई कटेगी? B लंबाई कटेगी है ना? लंबाईयों का प्रच्छे पर जो कटेगा अक्षो के अनुदिस वो क्या है? A, B, C और इन्ही को हम बोलते हैं दिक अनुपात चलिए और यहाँ पर कितने हैं बिंदू? 0, 0, 0 तो यह आपके सामने दोस्तों यह वेक्टर जा रहा है अब देखो यह जो वेक्टर है यह जो वेक्टर है अक्षों के साथ तीन कोण बना रहा है एक बना रहा है X अक्ष के साथ अलफा X X के साथ कितना कोड बना रहा है Alpha कोड बना रहा है तो ये रेखिए मैं कोड दिखा रहा हूँ आपको इस रंग से Alpha Y X के साथ वाला कोड देखी यहाँ पर बनेगा बीटा और Z X के साथ वाला कोड क्योंकि ये प्लेन में तो आपको दिख रही बटे हवा में है बाहर की तरफ तो बाहर की तरफ है तो बाहर से एक कोड घूम करके आएगा जडक्च के साथ ऐसा ये कोड कहलाएगा Gama फिक अब एक बात महसूस कीजिए कि आपके पास में कोड जो होता है एक चीज concept नहीं पर मैं बताऊंगा आपको कोण के बारे में कुछ बात करूँगा आपसे मैं देखिए चाहे कोण आप इस बिंदू से निकालो सरल रेखा का कोण कभी बदलता नहीं है जैसे आपने पढ़ा भी होगा नाइध क्लास में एक सरल रेखा आकर के दो पैरलल को काट रही है तो जितना कोण यहां पर बनेगा उतना कोण यहां पर बनेगा तो आप रेखा के किसी भी भाग से कोण निकालेंगे हमेशा कोण समान रहेगा तो हमें क्या निकालना है यह अलफा निकालना है ओके तो आईए देखते हैं इस Alpha को निकालने की क्या प्रोसेस है यहाँ पर स्वाल्प करते हैं देखिए हमें Alpha निकालना है हमारे पास तीन कोण मिल चुके है Alpha, Beta, Gamma ठेक है Alpha, Beta, Gamma आपके पास तीन कोण मिल चुके है अब समझें कि इन Alpha, Beta, Gamma का जो कॉस होता है इन कोणों को बोलते हैं दिक कोण क्या बोलते हैं इनको दिक कोण लिख लीजे कौपी में अलफा बीटा और गामा को बोलते हैं दिक दिक एक संस्कृत वर्ड है जिसका मतलब होता है दिशा ओके तो ये दिशात्म कोण है एक्सक्ष की दिशा के साथ वाई एक्सक्ष की के साथ इनको बोलते हैं दिखकोण और इन दिखकोण के जो कॉस होते हैं दिखकोण की कॉजिया कहलाती है कॉस कोजिया पोलते है, cos alpha, cos beta, cos玉ा, ठीक है न, और इनको क्या नाम दिया गया, in को नाम दिया गया, LMN, मतलब L equal to cos alpha, M equal to cos beta, और N equal to cos γामा, अब आप काओगे सर, LMN ही नाम क्यों पढ़ गया, LMN तो हमने पढ़े थे वो 21 सदिस के कोने हुआ करते थे कुछ दिन पहले आपने वेक्टर पढ़ाया था तो आपने बताया था कि जो 21 सदिस के कोने होते हैं उनको हम element बोलते हैं आईए याद दिलाता हूं ये देखिए आपके पास में ये 3-dimensional coordinate system है त्रिविम है ना coordinate को निर्दि साक्ष तंत्र बोलते हैं तो 3-dimensional coordinate system या 3-D system बोलेंगे तो ज़्यादा अच्छा लगेगा हम लोग को तो ये देखिए आपके पास में ये कोई complete vector है OP vector ओके आपको पता है कि जो OP vector जो होता है complete vector जिसके कोने ABC होते हैं तो ABC equal to AI cap plus BJ cap plus CK cap और इसका आपने unit vector निकाला था OP cap तो कितना आया था देखिए इसका unit vector दिये गया सदेश अपान उसका परिमाड तो AI cap plus BJ cap plus CK cap अपान उसका परिमाड कितना था under root A square plus B square plus C square जिसको आपने लिखा था OP cap equals to A upon under root A square plus B square plus C square I cap plus B upon वही पुरानी कहानी J cap plus C upon वही पुरानी कहानी और K cap जिसको हम short में लिखते थे OP cap equal to L I cap plus M J cap plus N K cap अब आपको पता है कि vector पूरा चाहे इसके साथ alpha cone बनाए चाहे इतना हिस्सा alpha cone बनाए बात तो बराबर है इतना कूण क्या है ये है OP cap unit vector तो unit vector के नर्देशांक मैंने आपको बताए थे unit vector के जो कोने हुआ करते हैं देखो क्या बन रहा है unit vector L M N तो unit vector का ये वाला जो part आएगा वो क्या कहलाएगा L M N मतलब जैसे इसका x अक्ष के ऊपर जो projection पढ़ता था वो A पढ़ता था ऐसे यहाँ पर इस छोटे से का x अक्ष के ऊपर जो projection पढ़ेगा वो कित्ता पढ़ेगा L पढ़ेगा जैसे x अक्ष के ऊपर complete vector का A पढ़ता था ऐसे इसका कित्ता पड़ेगा L पड़ेगा अब चलिए कॉस अलफा लगाते हैं कॉस अलफा इकॉल टू क्या होता है यहाँ पर मैं लिखे देता हूँ कॉस अलफा इकॉल टू आधार बटे कर्ण कॉस अलफा इकॉल टू आधार बटे कर्ण तो इस ट्रेंगल के लिए आधार क्या है भाई साब इस ट्रेंगल के आधार ये है इस ट्रेंगल के लिए जो आधार है आपको क्या दिख रहा है इस ट्रेंगल के लिए आधार ये है ग्रीन कलर में तो ये आधार है तो भाईया आधार कितना दिख रहा है एल आधार किता होगा एल क्योंकि कोण से चिपकी हुई भुजाई को तो आधार बोलते हैं तो आधार हो गया एल और कर्ण कितना है कर्ण है ओपी कैप का परिमार क्योंकि लंबाई की बात हो रही सदिस की बात नहीं हो रही है पूर तो लंबाई बटे लंबाई होता है ना अनुपात होते हैं तो L upon O P cap और पूरी दुनिया जानती है O P cap क्या है भाईया इकाई सदिस है जिसके उपर टोपी लगी हो वो परिमार कितना देता है 1 देता है तो यहाँ पर L upon कितना हो गया 1 तो logic बिल्कुल clear हो जाने चाहिए कि L equal to क्या होता है कौस alpha होता है इसी तरीके से M equal to क्या होता है कौस beta होता है और N equal to कौस गामा होता है बोलो clear हुए एक दम LMN का फंडा ओके तो यह LMN L equal to cos α, M equal to cos β, N equal to cos γاما हुआ करता है ठीक है न? और यदि आप देखेंगे यहाँ से OP cap का परिमार कितना निकलेगा भाई, OP cap क्या है? 21 सदिस है और आपको सबको पता है कि 21 सदिस का परिमार OP cap का परिमार कितना होता है? 1 होता है 1 equal to under root L square plus M square plus N square अगले page में लिखता हूँ हाँ भई, कहाँ पर था था मैं? तो मैं था OP cap के बारे में OP cap के परिमार के बारे में मैं आप से बात कर रहा था कि OP cap का जो परिमार होता है that is equal to 1 होगा क्योंकि OP cap क्या है? 21 सदिस है 21 सदिस का परिमार हमेशा 1 होता है और ये है LI cap plus MJ cap plus NK cap equal to किता होगा 1 इसका परिमार 1 होगा परिमार चलिए इसको हल कर दीजिए तो ये हो जाएगा L square plus M square plus N square equal to 1 दोनों तो पक्षों का वर्ग कर दीजिए तो L square plus M square plus N square equal to 1 ओके और इसके बाद L square plus M square plus N square स्कॉाइर के बाद आप जो है एल की वैलिव पुट कर दीजे तो एल क्या है कॉस आलफा है अभी अभी मैंने पढ़ाया कि जो एल होता है वो कॉस आलफा के बराबर होता है एम जो होता है वो कॉस बीटा और एन इकॉल टू कॉस गामा तो यहां पर रखेंगे लिए स्कुर्ण बीटा प्लस कॉस्ट स्कुर्ण गामा इक्वल्स टू वन वैरी इंपोर्टे डेरिवेशन इसे छोटे-छोटे क्वेस्टन बनाकर से हैं सो मार्कट वैरी वैरी इंपोर्टेंट ओके काफी डिटेल में मैंने बताया इसलिए बताया क्योंकि आपके concept develop हो जाए अगर मैं एक line में कह देता कि बच्चों ये दो चीजें याद कर लो कि L square plus M square plus N square equal to one होता है L equal to cos alpha M equal to cos beta N equal to cos beta तो cos square alpha cos square beta cos square gamma भी one होता है ये भी लिख देता तो इससे भी आपके सवाल तो हो जाते बट unit vector और complete vector यानि कि दिक कोज्या और दिक अनुपात की अवधारना अगर आपको clear हो गए इसके concept अगर आपको clear हो गए तो 3D को आप फिर मतलब आराम से handle कर लोगे फिर 3D कुछ परिशान नहीं कर पाएगे आपको तो यहां तक I think आपको clear हो गया होगा यदि इनमें कोई डाउट है कहीं पर तो बताईए प्लीज कौन सा पार्ट एपन एक्स्प्लेन करें एक बर बताईए चलिए कि आपने सवाल करने की रूप में क्या लेते हैं सदिस लेते की लंबाई यां लेते हैं तो बस लंबाई ही लेंगे न हम हाँ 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 आधार एल ठीक है फिर निकर्ण यह दिखे ना triangle बन तो रहा है यह तो हुआ ना यह समकोर्ण त्रिभुज आपको दिख रहा है इस समकोर्ण त्रिभुज में देखिए न यह जो समकोर्ण त्रिभुज आपके सामने उस समकोर्ण त्रिभुज को देखिए यह रिखिए समकोर्ण त्रिभुज देखे वाइट टिलर से मैं ड्रॉ कर रहा हूँ ये समकोर्ट त्रिभुज जो है अब बताए ये समकोर्ट त्रिभुज में क्या समझना है इसमें आधार और कर्ण क्या है हाँ नई ओपी कैप लिखा ना मैंने आप क्या चाहे तो क्या लिखा जाए लंबाई को तो ओपी कैप ही लिखेंगे न बताएए भई आपको एक ट्रेंगल दिया गया है ये ट्रेंगल आपके सामने है चलिए इतना सा ट्रेंगल आपके सामने है और आपको बताना है कि इस ट्रेंगल में आपको कॉस अलफा निकालना है तो कौस अलफ़ाब क्या लिखते हैं? बताईए आधार किता है, एल कर्ण किता है, अच्छा, ओपी कैप, ये देखे, ये अदेस है और ये सदेस है, भाईया ये लंबाई है कि सदेस है? हाँ, और कोड निकालने के लिए क्या है कि चाहने पड़ती है? लंबाई कि सदेस? हाँ, हाँ, जेड अक्छ का इकाई सदेस, अच्छा, जेड अक्छ का इकाई सदेस अगर आप क्यों लेंगे? जेड अक्छ के साथ तो कोड गामा बनेगा ना? भाई, अलफ़ा कोड तो एक्स अच्छ के साथ बनता है, बीटा कोड बनता वाई एक्छ के साथ और गामा बनत जड़क्ष के साथ बताईए एक्स अच्छे के साथ अलफा कोड बनता है तो अलफा निकालने में आपकी मदद कौन करेगा जड़ क्यों करेगा जड़ से तो आप गामा निकाल पाओगे ना ये देखो यहां गामा बनेगा अभी क्लियर हुआ हाँ तो ये हो गई बच्चो दिक अनुपात और दिक कोज्याओ वाली बात ठीक है ना मैंने जित्स लेबल में आपको दिक कोज्या दिक अनुपात बता दी है अब आपको बिलकुल भी परिशानी नहीं जाएगी एकदम बढ़िया से आपको concept पूरा क्लियर हो चुका है आगे बढ़ते हैं अब दिक कोज्याओ और दिक अनुपात के बाद में आता है खंड सूत्र ठीक है तो खंड सूत्र की बात करते हैं कि भैई ये खंड सूत्र क्या होता है तो भहत ही सान चीज है कुछ भी नहीं है इसमें खंड सूत्र में नया यह देखिए मान लीजे आपके पास में कोई बिंदू है ए और ओर जिन के रिस्पेक्ट में इस बिंदू का इस्थिति सदिस क्या दिया जाएगा ओ ए वेक्टर जिसको आप स्मॉल ए भी लिखते हैं ओके तो बिं अब त्यार हो जाएए उसका सदिस आपको स्विकार करना पड़ेगा एक्स वन आई कैप प्लस वाई वन जे कैप प्लस जे कैप प्लस जेडवन के कैप के रूप में आपको यह स्विकार करना पड़ेगा क्या इसका सदिस दूसरा सदिस आपके पास में विंदू बी है इस इसका वेक्टर कितना है बी वेक्टर तो यहां पर देखे ओ बी सदिस है तो मान लिजे बी पॉइंट आपके पास में क्या था बी पॉइंट आपके पास में था आपके पास कोई बिभाजक बिंदू पी है और पी का वेक्टर आपको फाइंड करना है जो की कि M अनुपाते N में ब्रेक कर रहा है इस वेक्टर A, B को A और B को मिलाने वाली रेखा को जो आपका सदिस है है विभाजित कर रहा है किस अनुपात में M अनुपाते N में तो P के नर्दे सांग बहुत ही सिंपल है O P सदिस क्योंकि यह क्या बैठा है O तो P का स्थिती सदिस कहलो या O P सदिस कहलो equal to M into vector B M times of vector B plus N times of vector A upon M plus N अगर अन्ता विभाजन है तो आप plus sign का इस्तमाल करें उपर और नीचे और अगर बाहे विभाजन है तो आप किसका इस्तमाल करेंगे minus sign का तो प्रेश्ट में दिया रहेगा कि अन्ता विभाजित कर रहा है बिंदू या बाहे विभाजित कर रहा है उसके इसाब से आपको O P vector equals to M vector B plus N vector A upon M plus N और M vector B minus N vector A upon M minus N स्वादा अनुसार इस्तमाल करें बुले clear A concept सारे चली इसके question आपने शायद तक vector में कर भी लिए होंगे तो आपको बड़े आराम से बन जाएगा अच्छा देखिए अगर आपकी बात करते हैं यहाँ पर रही हम midpoint की बात कर लें तो आपको पता है कि मद्ध बिंदु में M और N बराबर होते हैं तो M बराबर N कर देंगे तो मद्ध बिंदु के निरदे सांग कर जाएंगे और जब M बराबर N कर देंगे तो M तो M है N भी M है तो यह क्या बन जाएगा midpoint बन जाएगा om सदे से equal to M vector B plus M vector A क्योंकि जब दोनों बराब बनें दोनों को M ले लो upon M plus M कितना हो गया 2M हो गया उपर से M common ले लो तो कितना बन गया vector B plus A upon 2M M से M cancel हो गया answer कितना आया B सदिस plus A सदिस upon me 2 this is your answer done next question की तरब चलते हैं अगला सवाल हाँ जी yes ये PDF में आपको class के बाद दे दूँगा don't worry है चली अब अगले concept पर चलते हैं अगला concept है बच्चों equation of line in 3D equation of line किसमे 3D में देखिए एक line को व्यक्त करने के लिए दो चीजों की जरूरत होती कोई भी दो जानकारी या तो दो बिंदू या एक बिंदू एक दिशा है ना तो सबसे पहले ये जान लो कि सदिस में एक होता है दिशात्मक सदिश सदिश जैसे कि आप अपने सिर में टोपी लगा करके चलते हो टोपी का इस्तमाल तो मैं यूनिट वेक्टर के लिए कर चुका हूँ कि एक होता है दिशात्मक सदिश तो पहले ये समझे लो दिशात्मक सदिश मतलब जो दिशा को प्रदर्शित करेगा उसका नाम पूरे सदिश में आप लोगे क्या AI कैप प्लस BJ कैप प्लस C के कैप ये दिशा देने वाला सदिश है और A, B और C क्या होते हैं इसके दिख अनुपात होते हैं ABC जो होते हैं ये इसके दिख अनुपात हुआ करते हैं इस सदिस का नाम पूरे जगहे दिशात्मक सदिस के रूप से इस्तमाल किया जाएगा ये दिशा देगा आप समझेए क्या रूल क्या होता है वेक्टर का वेक्टर का रूल ये होता है यदि आपके पास ये कोई सदिस है इसका नाम है वेक्टर भी और आपको ये दिशा दे रहा है मतलब आप इसके उपर नहीं चल रहे हो आप इसके पैरलल चल रहे हो ये चल रहे हो और आपके सदेस का नाम है मानलो वेक्टर A तो क्या कंसेप बनता है? आप B के पैरलल हो अगर A इस पैरलल टू B तो बच्चों याद रखना A जो होगा वो B का कुछ गुना होगा लैमडा गुना होगा दो गुना, तीन गुना, दस गुना, पचास गुना जितना भी होगा A is equal to लैमडा B ओके और यहीं से condition आती है दो वेक्टर के पैरललल्यल्टी की A1 upon B1 equal to A2 upon B2 equal to A3 upon B3 पैरलल्यल्टी की condition जो आपको मैंने पढ़ाई है वो भी यहीं से आती है A1 upon B1 equal to A2 upon B2 equal to A3 upon B3 बोलो clear है न? क्योंकि दो वेक्टर पैरलल होगे तो यह पैरललल्यल्टी की कंडिशन हो गई अब इस concept का इस्तमाल करते हुए आपका line का equation बनता है 3D में तो 3D का पहला जो concept है वो है रेखा का समीकर्ण हाँ देखो देखो भाई साब अभी यहाँ पर आपने जो रेखा माननी है पूरा A और B के टम्स में है उसको तो आपकी understanding काम करेगी यहाँ पर मेरे जो A vector के मैंने माना है क्योंकि 2 सदिस माना है तो क्या माना होगा A1 I cap plus A2 J cap plus A3 K cap यह मैंने माना है और इसको माना होगा B1 I cap plus B2 J cap plus B3 K cap अगर आपको डेदी इसमें अच्छा नहीं लगता है अगर आप असाहज हैं इसमें तो एक काम करिए यह सदिस A है वेट चली तो रेखा का समीकन देखें रेखा का समीकन जो एक बिंदू रूप है एक बिंदू रूप रेखा का समीकन के लिए आपके पास यह कोई गिवेन मिंदू है वेक्टर A जिसका इस्थिती सदिस क्या है X1, Y1, Z1 तो यह सदिस A बन जाएगा X1 I cap plus Y1 J cap plus Z1 K cap सदिस B जो दिसात्मक सदिस है वो A I cap plus B J cap plus C cap है तो इसके समनांतर सदिस कितना होगा Lambda B और बिंदू P जो अन्नोन बिंदू है उसका इस्थिती सदिस कितना है R मान लीजे तो लगाए त्रिभुच का नियम तो त्रिभुच का नियम कहता है दो लगातार बराबर एक अलग से तो वेक्टर R अलग से है वेक्टर R equal to A plus Lambda Vector B तो अगर आपको केवल ये समीकर्ण याद है बाकी कुछ भी समझ में नहीं आया है तो भी आपका काम चल जाएगा तो क्या होता है रेखा का सदिस समीकर्ण Vector A plus Lambda Vector B रेखा का सदिस समीकर्ण होता है Vector A plus Lambda Vector B R क्या होता है Variable Vector P जो किसी भी रेखा पर कहीं भी मूव कर सके A जो होता है बिन्दू सदिस जिस से जा रहा है रेखा A, X1, Y1, Z1 और B क्या होता है दिशात्मक सदिस A I cap plus B J cap plus C K cap हुआ करता है तो इस तरीके से आप जो है रेखा का समीकर्ण याद रखिए है न, R equal to Vector A plus Lambda Vector B दूसरा अब इसका हम कारती रूप पढ़ते हैं तो कारती रूप के लिए आप सबसे पहले इसका सदिस रूप लिख लीजे Vector A plus Lambda Vector B R के इक्कुल होता है R की value डालिए X I cap plus Y J cap plus Z K cap equal to X1 I cap plus Y1 J cap plus Z1 K cap plus Lambda into A I cap plus YB J cap plus C cap अब यहां से इसको minus कर दीजे तो X minus X1 I cap plus Y minus Y1 J cap plus Z minus Z1 K cap Lambda का multiply Lambda A I cap plus Lambda B J cap plus Lambda C cap अब compare करिए गुडांकों को क्योंकि सदिस का rule होता है कि अगर सदिस बराबर है तो उनके गुडांक बराबर होंगे तो X minus X1 equals to Lambda A Y minus Y1 equal to Lambda B and Z minus Z1 equal to Lambda C तो यदि यहां पर मैं ले आओं X minus X1 upon A equals to क्या बन गया Lambda Y minus Y1 upon B equal to बन गया Lambda और Z minus Z1 upon C equal to बन गया कितना Lambda तो अब इनको तीनों को composite कर दीजे तो समग गुरूप से जो समीकन आएगा रेखा का 3D में X minus X1 upon A Y minus Y1 upon B equal to Z minus Z1 upon C X minus X1 upon A equal to Y minus Y1 upon B equal to Z minus Z1 upon C आप चाहें तो यहां Lambda लगा सकते हैं बट Lambda की जरूरत आपको तब पड़ेगी जब आपको रेखा पर बिंदू निकालना पड़ेगा otherwise समीकन लिखने के लिए रेखा बिंदू निकालने पर आपको ऐसा Lambda लगेगा समीकन लिखने के लिए Lambda की को जरूरत नहीं पड़ेगी तो थोड़ा सा इसको elaborate कर देता हूँ मैं देखे तो रेखा का कारती समीकन क्या होगा रेखा का जो कारती रूप होगा वो होगा X-X1 upon A equal to Y-Y1 upon B equal to Z-Z1 upon C बस यह है कारती रूप कहां से आया सदिस समीकन R equal to vector A plus Lambda vector B से आया तो यह सदिस समीकन बहुत important है इसको बोलते हैं एक बिंदू रूप अगर मान लीजे आपको रेखा पर कोई बिंदू निकालना हो ओके यह आपके पास रेखा जा रही है और इस पर आपको यह दिया गया है किस से जा रही है X1, Y1, Z1 से और इस पर आपको कोई बिंदू निकालना है ओके तो फिर आप क्या निकालोगे X, Y, Z ग्यात करोगे क्योंकि अग्यात बिंदू को हम क्या बोलते है X, Y, Z तो कैसे निकालेंगे देखो उस समय फिर X minus X1 upon A equal to Y minus Y1 upon B Z minus Z1 upon C equal to क्या suppose करोगे Lambda अब बारी-बारी compare करो तो X minus X1 upon A equal to कितना हो जाएगा Lambda A का Lambda से गुणा हो गया तो X equal to कितना हो गया A Lambda plus X1 जी हाँ यह आ गया रेखा के उपर बैठा हुआ कोई बिंदू X निर्दे सांग का गया ऐसे Y कैसे आएगा B into Lambda करोगे B Lambda plus Y1 और ऐसे ही Z निकाल लो C Lambda plus Z1 तो X आ गया Y आ गया Z आ गया ठीके ना तो अगर question बहुत higher level का आएगा तो फिर बिंदू निकालने को आएगा नहीं तो आपको तो समीकर्ण ही निकालने को आता है बोलो done clear एकदम बढ़िया से चलिए अगला देखते हैं भाई साब पहला हो गया एक बिंदू रूप इसकी practice आपको बुक में दी गई है है ना कहीं कहेगा सदिस समीकर्ण कहीं कहेगा कारती समीकर्ण दोनों में अपने expert हो गए कर लेंगे अगला आता है रेखा का दो बिंदू रूप टू पॉइंट फॉर्म दो बिंदू रूप अब देखिए आपके पास कोई रेखा दो बिंदू से होके जा रही है पहला बिंदू है ए निर्दे सांग क्या होंगे x1, y1, z1 position vector क्या होगा सदिस a तो यहां लिख देता हूँ आपकी जानकारी के लिए oa सदिस बराबर a सदिस short में equal to x1 i cap plus y1 j cap plus z1 k cap यह हो गया दूसरा दूसरे बिंदू से भी जा रही है यह देखे दूसरे बिंदू से जा रही है दूसरा बिंदू दिया गया है b और b का स्थिति सदिस कितना है vector b b का स्थिति सदिस vector b है और दूसरा बिंदू b है x2, y2, z2 अब आपको पता होता है कि जब दो बिंदू दिये होते हैं आपको पता है कि चलना यहां से यहां तक है तो आप किसी से दिशा क्यों पूछ होगे जब आपको यह पता है कि मुझे यहां से सुरू होना है और मुझे यहां तक जाना है स्कूल से शुरू होके आपको मिशन चौक तक जाना है तो आपको दिशा तो पता है ना खुद जो आपका सदिस है A B सदिस है वो दिशा का काम करेगा तो दिशा क्या बन जाएगी आपकी इस बार इस बार खुद आपकी दिशा बन जाएगी A B सदिस यह आपकी दिशा बन जाएगी और A B सदिस मतलब क्या पढ़ाया था मैंने विस्था पन सदिस बराबर B का पोजीशन वेक्टर माइनस A का पोजीशन वेक्टर सरल भासा में अंतिम माइनस प्रारम भेक चलो भाई लिए तो अब यह हो गया और यह हो गया ठीक है ना B माइनस A के समना अंतर आपको जाना है B माइनस A के समना अंतर चलिए तो यह A सदिस हो गया और यह क्या हो गया यह बिंदू यह बिंदू B था अब यह ले लो भाई साब क्या कोई बिंदू अन्नोन बिंदू P X Y Z और ये भी पता है कि O P अज्याद बिंदू का स्थिती सदिस होता है वेक्टर R X I cap प्लस Y J cap प्लस Z K cap चलो, मिला दो इसको भाई, तो ये क्या मिल जाएगा आपको ये मिल जाएगा आपको R सदिस, ठीक है, अब देखो आपके पास में, एक सदिस आपके पास में सदिस A है दूसरा सदिस आपके पास में सदिस B है और तीसरा सदिस सदिस R है ओके, और ये आपको दिया है B-A, कहां से कहां तक, यहां से लेके यहां तक, तो ये complete सदिस कितना होगा यहां से लेकर के यहां तक ये जो सदिस आपको दिख रहा है ये b-a के समनांतर है तो ये पूरा का पूरा सदिस बनेगा lambda times b-a चलो तो आजाओ सदिस समीकरण बनाते हैं दो लगातार बराबर एक उल्टा तो उल्टा वाला क्या है सदिस r equal to vector a plus lambda vector b-a बन गया सदिस समीकरण वेक्टर r equal to vector a plus lambda vector b-a कौन सा समीकरण है ये है दो बिन्दू रूप कौन सा समीकरण है ये दो बिन्दू रूप दो बिन्दू रूप हो गया है Done अब इसका हां कुछ पूछ रहा हूँ भई ओ का मतलब मूल बिन्दू बताया था ना मैंने स्थिती सदिस पहले ही concept था भई वेक्टर का वेक्टर का पहला concept मैंने इस बार हिंदी में स्थिती सदिस पढ़ाया है कि आप ब्रम्हंड में कहीं भी हो अपनी पोजीशन को आप मूल बिन्दू के रूप में व्यक्त करेंगे तो ओ तो फिक्स है अब इसके बाद ये बन गया ओ से लेके पी इन शॉट इस और तुम्हारा वेक्टर है पोजीशन वेक्टर XI केप प्लस YJ केप प्लस ZK केप समझ में आया है वो लो क्लियर है ओके तो ये देखिए आपके पास में बता दिया मैंने दो बिन्दू रूप मैंने बता दिया R equal to vector A plus lambda vector B minus A ठीक है न थोड़ा सा इसको अब कारती रूप में बदलते हैं चलिए तो अब पढ़ेंगे इसका कारती रूप ठीक है कारती रूप पढ़ेंगे किस समीकन का R vector equal to vector A plus lambda vector B minus A चलो R कितना होता है R होता है X I cap plus Y J cap plus Z K cap सबको पता है A कितना होता है A होता है X1 I cap plus Y1 J cap plus Z1 K cap पहला बिन्दू plus lambda तो lambda ही है B मतलब दूसरा बिन्दू A मतलब पहला बिन्दू तो माइनस करोगे तो आएगा X2 minus X1 I cap plus Y2 minus Y1 J cap प्लस Z2 minus Z1 K cap बोलो done यह आ गया अब इसको इधर ले जाओ तो यह क्या बन जाएगा X minus X1 I cap plus Y minus Y1 J cap plus Z minus Z1 K cap equal to lambda X2 minus X1 I cap plus Y2 minus Y1 J cap plus Z2 minus Z1 K cap तुलना कर दीजिए संगत पार्ट की एक सिकेंड तो संगत पार्ट की तुलना करते हैं तो देखें क्या हो जाएगा यहां का X minus X1 है और यह है lambda X2 minus X1 so X minus X1 equal to lambda X2 minus X1 okay so X minus X1 upon X2 minus X1 equal to कितना lambda इसी तरीके से Y minus Y1 equal to lambda Y2 minus Y1 so Y minus Y1 upon Y2 minus Y1 equal to lambda और इसी तरीके से Z minus Z1 upon Z2 minus Z1 equal to lambda तीनों को अब आप मिला दीजिए जैसे कि हमने पहले भी मिलाया है तो यदि तीनों को आप मिला देते हैं तो आपके पास एक समग रूप से एक नया समीकर्ण प्राप्त हो जाएगा क्या समीकर्ण होगा वो X minus X1 upon X2 minus X1 equals to Y minus Y1 upon Y2 minus Y1 equals to Z minus Z1 upon Z2 minus Z1 equals to lambda और एक बात आप फील करिए देखिए क्या हो रहा है यह समीकर्ण हमारा finally आ चुका है यह बहुत important है कारती रूप में आएगा तो आप इसको लगाईए और vector रूप में आएगा तो vector A क्या पढ़ा आपने vector R equal to vector A plus lambda vector B minus vector A यह तो दोनों चीज़ें आपने देखी लिए बहुत important है मैं क्या कह रहा था एक बिंदू रूप आपने क्या पढ़ा था एक बिंदू रूप आपने पढ़ा था X minus X1 upon A Y minus Y1 upon B और Z minus Z1 upon C आपको पता है A, B, C क्या होते हैं A, B, C होते हैं दिक अनुपात और मैंने आपको दिक अनुपात पढ़ा रखा है A, B, C दिक अनुपात होते हैं और दिक अनुपात मैंने आपको बताया था कि A का मान कितना होता है x2-x1 b का मान होता है y2-y1 fc का मान होता है z2-z1 तो ये चीज़ जो है मेरे कहने का मतलब a, b, c जो है यहाँ पे support कर रहे हैं जो आपको भूलने नहीं देंगे इस formula को अगर कभी भूल भी जाए तो करना क्या है x-x1 upon a equal to y-y1 upon b equal to z-z1 upon c की जगह a, b, c में क्या करना है दो बिन्दू को मिलाने वाली रेखा के दिकान पात x2-x1 y2-y1 और z2-z1 बोलिये clear है बच्चो इतना तो अब आप अपनी भूक उठा करके सबसे पहले इन पर बेस question के examples थोड़े से देखिए दो मिनट आप example देखिए इसके बाद अगला topic करते हैं हम दो रेखाओं के बीच का कोण तो पहले example देख लीजे ओके बच्चो देखिए अगला concept लिखे दो रेखाओं के बीच का कोण दो सरल रेखाओं के बीच का कोण concept है दो रेखाओं के बीच का कोण तो दो रेखाओं हैं आपको उनके बीच का आपको कोण लिखना है तो देखिए आपने देखा दो रेखाओं हैं आपके पास पहली रेखा जो है पहली रेखा आपके पास में क्या बनी पहली रेखा आपके पास में बनी है सदिस A सदिस R equal to vector A plus lambda vector B ओकी तो हम बात कर रहे थे दो रेखाओं के बीच के कोण की किस तरीके से दो रेखाओं के बीच का कोण निकालते हैं देखो पहली रेखा आपके पास में मान लो vector R1 R1 नहीं ले न भी या कभी हमें सा R क्योंकि variable के कोई निशान नहीं होता vector R equal to vector A1 plus lambda vector B1 मतलब दो रेखाओं हैं जिसमें पहली रेखा यह है और दूसरी रेखा यह है vector R equals to A2 plus lambda vector B2 तो दोनों के बीच का आपको कोण निकालना है अब देखो यह पहली रेखा है इसका जो दिशात्मक सदिस जा रहा है suppose यह जा रहा है इसका दिशात्मक सदिस और दूसरी रेखा यह है जिसका दिशात्मक सदिस यह जा रहा है यह देखो अब आपको पता है कि भाई दोनों दिशात्मक सदिस मुख रेखा के parallel होंगे क्योंकि अपने अपना दिशा अपनी अपनी parallel होती है बीच का कोण बनेगा और पहले की दिशा कितनी है B1 सदिस और दूसरे की दिशा कितनी है B2 सदिस और आपको पता है dot product में कि 2 सदिस के बीच का कोण होता है cos theta is equal to A dot B upon mod A mod B तो यहाँ पर सदिस कौन है B1 B2 तो cos theta equal to B1 सदिस dot B2 सदिस upon mod B1 mod B2 लिख लो formula यह हो गया दो सदिसों के बीच का कोण भी है और दो रेखाओं के बीच का कोण भी है नोट कर लीजे दो रेखाओं के बीच का कोण उनके दिशात्मक सदिसों के बीच के कोण के बराबर होता है and this is equals to B1 dot B2 upon mod B1 mod B2 अब इसको partition form में convert कर देते हैं तो देखो भाई क्या होगा जैसे ही आप इसको partition form में convert करोगे तो क्या होगा partition form में convert करने के लिए अपने क्या निकाला cos theta is equal to B1 सदिस into B2 सदिस dot B2 upon mod B1 mod B2 चलो देखो B1 क्या होगा? B1 है पहली रेखा का दिशात्मक सदिस A1 I cap plus B1 J cap plus C1 K cap and B2 सदिस equals to कितना बच्चो? A2 I cap plus B2 J cap plus C2 K cap तो चल ये cos theta is equals to दोनों को multiply करिए उपर उपर आएगा A1 I cap plus B1 J cap plus C1 K cap dot A2 I cap plus B2 J cap plus C2 K cap divided by under root of A1 square plus B1 square plus C1 square और ये वाला है A2 square plus B2 square plus C2 square finally formula आपके पास cos theta का आ चुका है A1 A2 plus B1 B2 plus C1 C2 divided by under root A1 square plus B1 square plus C1 square and under root A2 square plus B2 square plus C2 square ये नोट कर लिजे ये है दो सदिसों के बीच का कोन भी यही है और दो रेखाओं के बीच का कोन भी यही है done अब देखी इसमें एक विशेस केस है अगर दोनों सदिस एक दूसरे के दोनों रेखाएं एक दूसरे के लंबवत होंगी तो अगर लंबवत होंगी तो theta कितना होगा 90 होगा और cos theta कितना होगा cos 90 होगा और cos 90 का मान कितना हो जाएगा 0 और जैसे ही आप इसको 0 पुट करोगे तो denominator 0 के साथ भिड़ करके हर 0 हो जाएगा और क्या बचेगा A1 A2 प्लस B1 B2 प्लस C1 C2 equal to कितना 0 denominator का मतलब हर तो ये हर multiply हो जाएगा 0 के साथ तो लिख लो बच्चों बहुत important question इससे पक्का आपके exam में आएगा कि दो रेखाएं अगर लंबवत हैं तो क्या concept बनेगा A1 A2 प्लस B1 B2 प्लस C1 C2 equal to 0 तो मैंने एक बार पढ़ा भी दिया है कि अगर दो रेखाएं समनांतर हैं A parallel to B है So A1 upon B1 equal to A2 upon B2 equal to A1 B1 A2 B2 A1 B1 अच्छा यहाँ पर मैंने B1 क्यों ले लिया A1 A2 लो ना अभी तो मैंने फिलाल A1 B1 C1 और A2 B2 C2 लिया है तो मुझे A1 B1 So A1 upon B1 equal to A2 upon B2 equal to क्या कर रहा हूं भाई वेक्टर क्या लिया मैंने A1 B1 C1 A2 B2 C2 A1 upon A2 B1 upon B2 C1 upon C2 A1 upon A2 equal to B1 upon B2 equal to C1 upon C2 यह हो गई कौन सी समनांतर होने का प्रतिबंध और अभी अभी मैंने पढ़ाया कि अगर सदिस A सदिस B के लमवत हो यह लमवत का निसान है बच्चो तो क्या कंडिशन सीखी A1 A2 plus B1 B2 plus C1 C2 equal to कितना 0 तो बस यहाँ पे clear हो गया अपना concept और एक example देख लीजे आपकी book में लिखा हुआ है कि अगर बीच का कोण ग्यात करो तो so simple यह देखो A1 B1 C1 A2 B2 C2 लिखे हुए हैं formula लगा दो कोण आ गया so simple कहरा सिद्ध करो की रेखा है परस्पर लमवत है तो A1 B1 C1 A2 B2 C2 गुणा कर दो कितना आ गया dot product किया A.B. equal to 0 आ गया इसका मतलब यह परस्पर क्या है लमवत है तो चली काफी सारे question अब आपसे almost 50 to 60% question अब आपके बन जाएंगे परिक्षा बोत के और आपकी book के तो इनको लगाईए और अगली class में मिलते हैं है ना दो रेखाओं के बीच की दूरी और अलग concepts को ले करके चली thank you so much आज के लिए इतना ही धन्यवाद